हेलो एवरिवन, वेलकम अगें टू लर्ण प्रिदेतिमन, तो हम लोग कर रहे हैं, NCRT में जो हमारा राजी स्थान की बुक स्कूल में चल रही है, इस वक्त उसके कुशन अंसर कर रहे हैं, क्लास एर्थ के, जिसमें हमने फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर के कुशन आंसर कर लिये हैं, आप लोगोंने देख भी लिये होंगे और लर्ण भी कर लिये होंगे, ठीके, वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखिए, ताकि आपको सारे कुशन जो हैं, वह याद हो सकें, और सबसे पहले मैंने आपको बताया था चैप्टर पढ़िए, उसके बा प्रियासों से आगे बढ़ी, राजिस्थान के एकी करण की प्रक्रिया किसके प्रियासों से आगे बढ़ी, तो लॉड लिन लित्गों के आदेश पर, 1949 इसवी में आगे बढ़ी थी, तो वाई सराय जो लॉड लिन लित्गों थे, उनहीं के आदेश पर राजिस्थान एक कितनी रियासतें थी, कितने ठिकाने थे और कितने केंद्र शाशित प्रदेश थे, तो एकी करण से पूर्व राजिस्थान में 19 रियासतें थी, तीन ठिकाने थे, कुसलगर, लावा और नीमराना, तो यह मैंने आपको याद करवाया था, नकल के नाम से, ना से नीमराना, का से कुशलगड़ और ला से लावा ठीक है नकल से ये तीन ठिकाने जो है वो आपको याद हो जाएंगे और एक केंदर शाशित प्रदेश था अजमेर मेरवाड़ा एक ही करन से पूर्वराजिस्थान की 19 रियासतें कौन-कौन से थी तो यहां पर 19 रियासतों के नाम जो हैं वो आप देख लें जैपूर, चोदपूर, उदैपूर, बीकानेर, पूंदी, कोटा, थौलपूर, भरतपूर, अलवर, ढूंगरपूर, परताबगड, पांसवाड़ा, जालावाड, करॉली, शाहपुरा, शिरोही, टॉंक, जैसलमेर और किशनगड ठीक है, तो आप ऐसे इनको याद रखिए, मैप आप लोगोंने अब तक तो याद कर लिया होगा, कौन सा जिला कहां पर है राजिस्थान एकी करन का प्रथम प्रयास किस रियासत के शाषक ने किया तो कोटा के जो शाषक थे महाराव भीम सीम इन्होंने सबसे पहले प्रयास किया था एकी करन का नेक्स्ट देखिए, question 5. राजिस्थान का एकी करण कितने चरणों में पूरा हुआ? तो यह साथ चरणों में जाकर पूरा होता है. ठीक है? याद रखिएगा, राजिस्थान का एकी करण साथ चरणों में पूरा हुआ. मतस्य संग का गठन कब किया गया? तो सबसे पहला जो चरण था वह था मतस्य संग. तो इसका जो गठन है वह किया गया 18 मार्च 1948 को. याद रखिएगा, राजिस्थान के एकी करण में साथ चरणों में प्रक्रिया पूरी होती है. पहला चरण मतस्य संग, दूसरा पूर्वी राजिस्थान, तीसरा संयुक्त राजिस्थान, उसके बाद चौथा व्रहद राजिस्थान, पांचवा संयुक्त व्रहद राजिस्थान, छटा जो था वह है राजिस्थान संग और साथवा जो है अंतिम चरण वर्तमान राज धौलपुर करो ली ठीक है तो ये चारों जो हैं वो मतस्य संग में जिले आते हैं और यहां पर अलवर जो है राजधानी रही मतस्य संग भी मतस्य संग में राज प्रमुक और प्रधान मंत्री किसे न्युक्ट किया गया तो देखिए मतस्य संग से जो है कोशन आपके एक्जाम में पूछा भी गया था ठीक है और रीट है, सेकंड ग्रेड है, फर्स्ट ग्रेड है तो वहाँ पर राजिस्थान के एकी करण से एक कुशन तो हर बार पूछा ही जाता है तो अभी देखिए जो एक्जाम हुआ था फायर में का तो वहाँ पर भी आप देखिएगा कि राजिस्थान का जी के जो है वो इन ही बुक से पूछा गया है इनी बुक से पूछा गया है तो मतर्ष संग के राज प्रमुक जो है उदेबान सींग थे और प्रधान मंतरी सोभा राम कुमावत को बनाया गया था ठीक है धौलपूर के महराजा थे उदेबान सींग और प्रधान मंतरी मतर्ष संग में सोभा राम कुमावत को बनाया गया पूर्वी राजिस्थान का गठन कब किया गया? पूर्वी राजिस्थान में राजधानी किसे बनाया गया? पूर्वी राजिस्थान में राजधानी किसे बनाया गया? संयुक्त राजिस्थान का गठन 18 अप्रेल 1948 को किया गया था। संयुक्त राजिस्थान में कौन-कौन से जिल्ले शामिल किये गये? संयुक्त राजिस्थान में कौन-कौन से जिल्ले शामिल किये गये? तो इसमें पूर्वी राजिस्थान में उदैपोर यानि मेवार को मिला दिया गया। संयुक्त राजिस्थान में राज प्रमुक और प्रधान मंत्री किसे बनाया गया? तो यहां पर राज प्रमुक जो है, मेवार के भूपाल सिंग जो महाराज के उन्हें बनाया गया और प्रधान मंत्री मानिक के लाल वर्मा को बनाया गया था। संयुक्त राजिस्थान का उद्गाटन किसने किया? तो यहाँ पर मेवाड को मिलाया गया था पूरवी राजिस्थान में तो यहाँ पर पंडित जवाहरलाल नहरू को उद्गाटन के लिए बुलाया गया था व्रहद राजिस्थान कब बना? व्रहद राजिस्थान जो की चौथा चरण है राजिस्थान एकी करण का तो इसका गठन किया गया 30 मार्च 1949 को ठीक है? याद रखिए 30 मार्च को हम राजिस्थान का इस्थापना दिवस मनाते हैं नेक्स्ट दिखिए कुशन 18 है राजिस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तो राजिस्थान दिवस जो है वह 30 मार्च को ही मनाया जाता है व्रहद राजिस्थान में कौन से जिले शामिल किये गए तो राजिस्थान दिवस हम क्यों मनाते हैं क्योंकि इस चरण में व्रहद राजिस्थान जो चरण था इसमें बड़ी-बड़ी रियासतों को शामिल किया गया था ठीक है इसी लिए से व्रहद राजिस्थान कहा गया और इसी दिन हम स्थापना दिवस मनाते हैं राजिस्थान का 30 मार्च को तो यहाँ पर जैपूर, जोदपूर, वीकानेर और जैसलमेर तो यह सबसे बड़ी रियासतें थी इनको संयुक्त राजिस्थान में मिलाया गया व्रहद राजिस्थान में राज प्रमुक और प्रधान मंतरी किसे बनाया गया तो यहाँ पर राज प्रमुक जो है वो जैपूर के मान सिंग सेकिंड को बनाया गया था ठीक है और यहाँ पर जो महाराज है वह है भूपाल सिंग को ही बनाया गया था और प्रधान मंतरी हीरा लाल सास्त्री को बनाया गया व्रहद राजिस्थान का उद्घाटन किस ने किया तो बड़ी बड़ी रियासत ने शामिल की गई थी तो यहाँ पर उद्घाटन जो है वो सरदार बल्लबाई पटेल ने किया था याद रखें व्रहद राजिस्थान 30 मार्च 1949 को गठन हुआ, जैपूर जोदपूर विकानेर जैसल मेर को संयुक्त राजिस्थान में मिलाया गया और यहाँ पर उद्घाटन के लिए सरदार बल्लबाई पटेल को बुलाया गया संयुक्त व्रहद राजिस्थान कब बना? संयुक्त व्रहद राजिस्थान जो की एकी करण का पांचमा चरण कहलाता है तो इसका गठन 15 माई 1990 को किया गया था संयुक्त व्रहद राजिस्थान में कौन-कौन से जिल्ले शामिल किये गए संयुक्त व्रहद राजिस्थान में कौन-कौन से जिल्ले शामिल किये गए तो इसमें मतस्य संग को व्रहद राजिस्थान में मिला दिया गया मतस संग को हमने अभी तक कहीं पर भी नहीं मिलाया था जहां अलवर, धौलपूर, भरतपूर, करोली ये चारो जिले जो हैं वो अलग थे तो इनको भी व्रहद राजिस्थान में मिला दिया गया राजिस्थान के एकी करण में छटवा चरण कौन सा है तो याद रखिए राजिस्थान के एकी करण का जो चटवा चरण है वह राजिस्थान संग कहलाया ठीक है राजिस्थान का गठन कब किया गया राजिस्थान का गठन कब किया गया तो 26 जनवरी 1950 को राजिस्थान संग या राजिस्थान का गठन जो है वो है तो अंतिम चरण में वर्तमान राजिस्थान हमारा आ जाता है सामने और ये सात्वा चरण था जो की 1 नवंबर 1956 को इसका गठन हुआ तो याद रखें कि 18 मार्च 1948 से राजिस्थान का एकी करण जो है वो प्यारम होता है और 1 नवंबर 1956 को पूरा होता है राजिस्थान के एकी करण में जो सात्वा चरण था उसमें कौन-कौन से जिल्ले शामिल किये गए तो यहाँ पर अब जो है आबू और देलवाडा जो की छटे चरण में इनको नहीं मिलाया गया था सिरोही को मिला दिया गया था आबू देलवाडा को छोड़ कर तो सात्वे चरण में आबू देलवाडा को मिला दिया गया केंदर शाशित प्रदेश जो अजमेर मेरवाडा था उसे मिला दिया गया मंद सोर का सुनेल टपपा जो की मद्य प्रदेश के शेतर में आ रहा था उसे मिलाया गया जिस से एकी करण की प्रक्रिया पूरी हो गई तो यहां पर हमने थर्ड चेप्टर जो है आधुनिक राजिस्थान का निर्मान इसके हर कोश्यन जो है वो कर लिये हैं जितने भी पहराग्राफ में जितने भी कोश्यन बन सकते थे वो सभी मैंने यहां दे लिये हैं कुल मिलाकर 27 कोश्यन जो है इस चेप्टर में से निकल कर आए हैं बहुत ज़्यादा important है, बहुत बहुत ज़्यादा, आप लोग एक भी question जो है वो miss ना करें, मिलेंगे next वीडियो में chapter 4 के साथ जो जनसंख्या से सम्मधित होगा, thank you